Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, जैसा कि शिक्षण उद्देश्यों का टॉपिक पूरा हो चुका है तो उससे संबंधित मैं आपके लिए 22 प्रश्न लेकर आया हूं। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उद्देश्यों का टॉपिक आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएगा इस टेस्ट को सोल्व करने के बाद में। तो मित्रों, इस video को पूरा देखना और अच्छी तरीके से ध्यान से एक एक प्रश्न के उत्तर का जवाब देने की कोशिश करना। तो शुरू करते हैं साथियों। पहला प्रश्न है, उद्देश्य के जनक किसे कहा जाता है? बोबित, कोरे, वार्डिंग या कोई नहीं? तो साथियों, मैंने अच्छी तरह से पढ़ाया था उद्देश्य के जनक किसको कहते हैं, बोबित महोदय को। मित्रों, यहाँ प्रथम विकल्प सही है। साथियों, ये जो टेस्ट है ये सभी के लिए आपके लिए उपयोगी है, चाहे आप लेवल फर्स्ट से हो, लेवल सेकंड से हो, आपके कोई सी भी लैंग्वेज है, कोई सा भी सब्जेक्ट है। मित्रों, प्रश्न नंबर दो की बात करेंगे। दूसरा प्रश्न है, कौन सा कथन सत्य नहीं है? ए, सत्य नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे लक्ष्य साध्य होते हैं, लक्ष्य दीर्घकालिक होते हैं, उद्देश्य के अंतर्गत लक्ष्य आते हैं, लक्ष्य की प्राप्ति उद्देश्यों के माध्यम से होती है। तो मित्रों, यहाँ पर आपको दूसरे प्रश्न में सही आंसर का चयन करना है कि राइट आंसर इसका क्या रहेगा। साथियों, दूसरे प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है कि उद्देश्य के अंतर्गत ही लक्ष्य आते हैं। देखिए मित्रों, उद्देश्य के अंतर्गत लक्ष्य नहीं आते हैं, लक्ष्य के अंतर्गत उद्देश्य आते हैं, ये इसलिए ये गलत कथन है। और बाकी के जो तीनों कथन हैं ये सत्य है कि लक्ष्य साध्य होते हैं, सही बात है, लक्ष्य दीर्घकालिक भी होते हैं और लक्ष्य की प्राप्ति उद्देश्यों के माध्यम से होती है। तो प्रश्न नंबर तीन पे चलते हैं। तीसरा प्रश्न है, ऐसे उद्देश्य जिनकी प्राप्ति एक कक्षा कक्ष में हो जाती है कहलाते हैं। सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य, दोनों या कोई नहीं। तो मित्रों, इसका जो सही आंसर है वो आता है तीसरे प्रश्न में दूसरा विकल्प विशिष्ट उद्देश्य, ठीक है। कौन से होते हैं विशिष्ट उद्देश्य? जिनकी प्राप्ति एक कक्षा कक्ष में या कालांश में हो जाती है। तो मित्रों, यहाँ दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर चार देखेंगे साथियों। चौथा प्रश्न है, उद्देश्यों का सर्वश्रेष्ठ वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया? सर्वश्रेष्ठ वर्गीकरण अच्छी तरह से बताया था मैंने, ब्लूम, रॉबर्ट मेगर, सिम्पसन या किसी ने नहीं। तो मित्रों, यहाँ पे चौथा प्रश्न का सही आंसर जो आता है वो है बेंजामिन ब्लूम या बी एस ब्लूम के द्वारा उद्देश्यों का सर्वश्रेष्ठ वर्गीकरण प्रस्तुत किया गया, इसलिए यहाँ प्रथम विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर पाँच में देखेंगे मित्रों, ब्लूम का उद्देश्य वर्गीकरण किस पर आधारित है? एक एच पर, दो एच पर, तीन एच पर, चार एच पर। तो साथियों, इसका राइट आंसर बताइए कि ब्लूम का जो उद्देश्य वर्गीकरण है वो किस पर आधारित है। तो साथियों, यहाँ पे पांचवें प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है। ब्लूम का उद्देश्य वर्गीकरण थ्री एच पर आधारित है। थ्री एच कौन कौन से? हेड, हार्ट और हैंड, भावात्मक, क्रियात्मक और ज्ञानात्मक। मित्रों, यहाँ पे तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर छः में देखेंगे, ज्ञानात्मक उद्देश्य का संबंध किससे है? हार्ट से, हैंड से, हेल्थ से, हेड से। तो मित्रों यहाँ पे छठे प्रश्न का जो सही आंसर है वो आता है हेड से, ठीक है। ज्ञानात्मक उद्देश्य का संबंध किससे है? हेड से या मस्तिष्क से। तो मित्रों चौथा विकल्प सही है इसमें। और देखो जो हार्ट है इसका संबंध भावात्मक उद्देश्य से है, जो हैंड है इसका संबंध क्रियात्मक उद्देश्य से है, और जो हेल्थ है इसका संबंध स्वास्थ्य स्वास्थ्य से संबंधित है। मित्रों ये जो फोर एच है ये तो गांधी जी ने दिया था, और जो थ्री एच है ये ब्लूम ने दिया था। तो मित्रों प्रश्न नंबर सात के बारे में बात करेंगे। ज्ञानात्मक उद्देश्य का निम्न स्तरीय उद्देश्य कौन सा नहीं है? ज्ञान, ज्ञानोपयोग, मूल्यांकन और अवबोध। तो मित्रों प्रश्न नंबर सात में आपको बताना है, इसका जो सही आंसर है वो आता है मूल्यांकन। ज्ञानात्मक उद्देश्य के निम्न स्तरीय उद्देश्य में तीन चीजें होती है, ज्ञान होता है, अवबोध होता है, ज्ञानोपयोग होता है, लेकिन मूल्यांकन तो उच्च स्तरीय उद्देश्य है ज्ञानात्मक का। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ एक बार वीडियो देखें, बहुत अच्छा वीडियो आपको लगेगा। तीन पार्ट बने हैं, बिल्कुल मैं एंड स्क्रीन में आपको दो पार्ट दे दूंगा। प्रश्न नंबर आठ देखते हैं मित्रों। आठवां प्रश्न है, दैनिक पाठ योजना में कितने उद्देश्यों को शामिल किया जाता है? तीन, चार, पाँच, छः। तो साथियों इसका राइट आंसर जो आता है वो आता है दैनिक पाठ योजना में छह उद्देश्यों को शामिल किया जाता है। मित्रों कौन कौन से? ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग, अभिरुचि, अभिवृत्ति और कौशल। ये छह उद्देश्य दैनिक पाठ योजना में शामिल होते हैं। तो यहाँ चौथा विकल्प सही है। मित्रों नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन एक आपसे छोटा सा निवेदन करना चाहूँगा कि आप बिल्कुल यार वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दिया करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। प्रश्न नंबर नौ की बात करेंगे मित्रों। नौवां प्रश्न है, भावात्मक उद्देश्य का वर्गीकरण छह भागों में किसने किया? ब्लूम, क्रेतवाल, मसीहा और सभी। तो साथियों राइट आंसर बताना है आपको, इसका सही आंसर क्या रहेगा। मित्रों प्रश्न नंबर नौ में जो सही आंसर आता है वो है साथियों इसका राइट आंसर है सभी। भावात्मक उद्देश्य का वर्गीकरण छह भागों में ब्लूम, क्रेतवाल और मसीहा सभी के द्वारा किया गया था, इसलिए इसका चौथा विकल्प सही है नौवें प्रश्न में। प्रश्न नंबर दस देखेंगे मित्रों। दसवां प्रश्न है, कोई बालक कविता, सूत्र या नियम को याद कर लेता है, कौन से उद्देश्य की पूर्ति हो रही है? ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग, अभिरुचि। देखो याद करना मैंने अच्छी तरह से बताया था कि किस उद्देश्य की पूर्ति करता है। साथ ही उसका जो सही आंसर है वो है ज्ञान, ठीक है। ज्ञान की पूर्ति, किसी चीज को याद रखना, किसी चीज को पहचान करना, ये ज्ञान के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर ग्यारह में देखेंगे मित्रों। ग्यारहवां प्रश्न है, ज्ञानात्मक उद्देश्य के दो प्रकार कौन से हैं? कौशल और रुचि, अभिवृत्ति और अवबोध, प्रत्यय स्मरण और प्रत्यभिज्ञान और सभी। तो साथियों ज्ञानात्मक उद्देश्य को दो भागों में बांटा गया था, कौन कौन सा? प्रत्यय स्मरण और प्रत्यभिज्ञान। अच्छी तरह से मैंने ये समझाया था कि प्रत्यय स्मरण और प्रत्यभिज्ञान क्या होता है।
प्रश्न नंबर बारह देखेंगे मित्रों, बारहवां प्रश्न है, ज्ञान के सर्वश्रेष्ठ रूप को क्या कहा जाता है? ज्ञानोपयोग, अवबोध, कौशल और अभिवृत्ति। तो मित्रों इसका बारहवें प्रश्न का राइट आंसर बताना है आपको कि ज्ञान का जो सर्वश्रेष्ठ रूप है उसे क्या कहा जाता है। मित्रों ज्ञान के सर्वश्रेष्ठ रूप को अवबोध कहा जाता है, ये भी मैंने आपको अच्छी तरह से पढ़ाया था। दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे मित्रों, तेरहवां प्रश्न है, कौन सा उदाहरण अवबोध का नहीं है? अवबोध का उदाहरण नहीं है। समस्या के कारणों का पता लगाना, अंतर खोजना, संबंध स्थापित करना और समस्या का हल खोजना। मित्रों दस मिनट में यहाँ पे मैं आपके सारे प्रश्न कराने वाला हूँ, दस बारह मिनट में, तो बिल्कुल एक एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिए, समझिए। मित्रों यहाँ पर जो सही आंसर आता है वो है समस्या का हल खोजना। अवबोध के अंतर्गत नहीं आता है, बल्कि ये जो तीन विकल्प है ये तीनों अवबोध के अंतर्गत आ जाते हैं। समस्या का हल खोजना तो ज्ञानोपयोग के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे साथियों, चौदहवां प्रश्न है, एक बालक गिनती का उपयोग बाजार में सामान खरीदने में करता है, वह कौन से उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है? ज्ञान, कौशल, अवबोध, ज्ञानोपयोग। तो मित्रों इसका सही आंसर जो आता है वो है ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग का मतलब क्या है कि भैया उसका जो पूर्व ज्ञान है उसका प्रयोग वो नवीन परिस्थिति में कर रहा है, तो सीखे गए ज्ञान का नवीन परिस्थिति में प्रयोग करना ही क्या कहलाता है? ज्ञानोपयोग कहलाता है। इस प्रकार मित्रों इसका चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे। पंद्रहवां प्रश्न है, पाठ योजना बनाना या नियोजन करना किस उद्देश्य की पूर्ति करता है? ज्ञानोपयोग की, अवबोध की, प्रत्यभिज्ञान की और प्रत्ययस्मरण की। तो मित्रों पंद्रहवां प्रश्न का राइट आंसर बताना है आपको। तो साथियों इसका जो सही आंसर है वो कहलाता है ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग पाठ योजना बनाना और नियोजन करना ये ज्ञानोपयोग ही कहलाता है। प्रथम विकल्प सही है मित्रों इसका। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे। सोलहवां प्रश्न है, एक बालक कक्षा में अधिक प्रश्न पूछता है, संबंधित पुस्तकें पढ़ता है, कौन से उद्देश्य की पूर्ति हो रही है? अभिवृत्ति, अभिरुचि, कौशल और अवबोध। तो मित्रों यहाँ पे सही आंसर बताना है। मित्रों बालक कक्षा में अधिक प्रश्न पूछ रहा है, संबंधित पुस्तकें पढ़ रहा है, यही कहलाता है अभिरुचि या अभिरुच्यात्मक भी इसको कहते हैं। तो साथियों इसका दूसरा विकल्प जो है वो बिल्कुल सही है प्रश्न नंबर सोलह में। प्रश्न नंबर सत्रह की तरफ बढ़ते हैं। साथियों सत्रहवां प्रश्न है, चित्र बनाना, चार्ट बनाना, मानचित्र भरना क्या है? ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक और कौशल। तो साथियों मैंने ये भी आपको बहुत अच्छी तरह से बताया था कि चित्र बनाना, चार्ट बनाना, मानचित्र भरना, ये सभी चीज़ें किसके अंतर्गत आती है? कौशल के अंतर्गत आती है। सत्रहवें प्रश्न में यहाँ पर चौथा विकल्प सही रहेगा। मित्रों यहाँ पे कौशल ही सही है। प्रश्न नंबर अट्ठारह में देखते हैं साथियों।
अठारहवां प्रश्न है, चित्र पहचानना, चार्ट पहचानना, मानचित्र पहचानना है ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक और कौशल। तो मित्रों आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और बिल्कुल मैं इसे ही टॉपिक वाइज आपके लिए टेस्ट भी लाता रहूँगा और संपूर्ण सिलेबस से भी मैं टेस्ट लाता रहता हूँ। तो मित्रों यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ज्ञानात्मक। देखिए आप किसी चीज़ की पहचान करते हो तो वो ज्ञानात्मक है, अगर यूँ आ जाता चित्र बनाना तो वो कौशल के अंतर्गत आ जाता। तो मित्रों यहाँ पर पहला विकल्प जो है वो बिल्कुल सही है, चित्र पहचानना, चार्ट बनाना, मानचित्र बनाना क्या है, ज्ञानात्मक है। प्रश्न नंबर उन्नीस देखेंगे मित्रों। उन्नीसवां प्रश्न है, कविता का सस्वर वाचन करना किस उद्देश्य की पूर्ति है? ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग और कौशल। तो साथियों उन्नीसवां जो प्रश्न है इसका जो सही आंसर है वो है चौथा विकल्प, कौशल है। ये किसी चीज़ का सस्वर आप वाचन करते हो, जैसे कविता है तो लय ताल के साथ आप उसका वाचन करते हो। देखो आपने देखा होगा कि कुछ छात्र ऐसे होते हैं जो बहुत अच्छी तरीके से कविता बोलते हैं, लेकिन कुछ को अच्छी तरह से लय सुर ताल में बोलना नहीं आता है। तो मित्रों ऐसा किसके कारण होता है? कौशल के कारण ही ऐसा होता है। चौथा विकल्प इसमें सही है। प्रश्न नंबर बीस देखेंगे मित्रों। बीसवां प्रश्न है, क्रियात्मक उद्देश्य का वर्गीकरण किसने किया? ब्लूम, क्रेतवाल, मसीहा और सिम्पसन। तो साथियों राइट आंसर बताइए, जो क्रियात्मक उद्देश्य का वर्गीकरण है वो किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? मित्रों राइट आंसर है चौथा विकल्प, सिम्पसन के द्वारा क्रियात्मक उद्देश्यों का वर्गीकरण छह भागों में किया गया था। ये मैं आपको अच्छी तरह से पढ़ा चुका हूँ। प्रश्न नंबर इक्कीस देखेंगे, सेकंड लास्ट प्रश्न है साथियों, क्रियात्मक उद्देश्य का संबंध किससे है? हेड, हार्ट, हैंड, हेल्थ। तो आपको ये बताना इसमें कि जो क्रियात्मक उद्देश्य है उसका संबंध किससे है। मित्रों क्रियात्मक उद्देश्य का संबंध हैंड से होता है। किससे होता है? हैंड से। हेड का संबंध यहाँ पर ज्ञानात्मक उद्देश्य से होता है, हार्ट का संबंध यहाँ पर भावात्मक उद्देश्य से होता है। ठीक है, यहाँ पे तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर बाईसवां और अंतिम प्रश्न आज का देखते हैं, रॉबर्ट मेगर द्वारा क्रियात्मक उद्देश्य को कितने भागों में विभाजित किया? तीन, चार, पाँच, छः। तो मित्रों रॉबर्ट मेगर का वर्गीकरण भी मैंने आपको अच्छी तरह से बताया था, कितने भागों में किया गया। रॉबर्ट मेगर के द्वारा क्रियात्मक उद्देश्यों को चार भागों में वर्गीकृत किया गया। तो साथियों ये था आज का टेस्ट। कमेंट करके जाना जितने प्रश्न आपके सही होते हैं। और एक छोटी सा एक आपसे निवेदन है छोटा सा कि यार चैनल पर आए तो चैनल को छोटा सा आप सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। कल बहुत ही शानदार क्लासें आने वाली है, बिल्कुल साइकोलॉजी की, टीचिंग मेथड की, एसएसटी की टेस्ट सीरीज और हिंदी की जो टेस्ट सीरीज है, बारहवां टेस्ट आने वाला है। तो ज़रूर से ज़रूर कल भी आप सारे वीडियो ज़रूर देखें, बहुत लाभदायक आपके लिए होने वाले हैं। मिलते हैं कल।